Hello everyone, welcome to Ramanujan school of studies zero to infinity. ये Social Studies की Geography का Class-9 का चैप्टर नंबर सेकंड का सेकंड लेक्चर है। चैप्टर का नेम है Physical Features of India. इस लेक्चर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, see here the peninsular plateau, second हमारा टॉपिक है the coastal plains, the Indian desert, the island. इस लेक्चर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, सी here first हमारा टॉपिक है the peninsular plateau, the Indian desert, the coastal plains, the island. तो फर्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करते हैं। See here the peninsular plateau. Peninsular plateau क्या है, प्लेटू होता क्या है? प्लेटू का हिंदी मीनिंग होता है पठार। पठार क्या होता है? एक, अ, पठार माउंटेन से अलग होता है, होता एक हाईलैंड ही है। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जैसे टेबल की शेप होती है उस टाइप से ऊंचा उठा हुआ लैंड होता है जिस पे कि लोगों का रहना पॉसिबल होता है। और इसके जो, आ, जो पहाड़ों का जो एरिया होता है वो बेसिकली क्या होता है, old crystalline igneous, igneous and metamorphic rocks से बना होता है। मतलब कि हार्ड चट्टानें होती है। जो हमारे माउंटेन्स होते हैं उससे कैसे डिफरेंस है, माउंटेन्स बेसिकली क्या होते हैं, उसकी स्लोपिंग बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं और वहाँ पे लोगों का रहना पॉसिबल नहीं होता। या तो वो बा-, बर्फ़ से ढके होते हैं या फिर स्लोपिंग की वजह से वहाँ पे लोग नहीं रह पाते, या फिर घने जंगल होते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, ये कैसे फॉर्म्ड हुए हैं। It was formed due to breaking and drifting of Gondwana land and thus it making it a part of oldest land mass. ये गोंडवाना लैंड के, अ, टूटने से और ड्रिफ्टिंग की वजह से बने हुए हैं और ये सबसे पुराने लैंड मास का हिस्सा है। गोंडवाना लैंड जो है वो सबसे पुराना लैंड का फॉर्म है और ये उसी का ही पार्ट है जो हमारा प्लेटू वाला, पेनिनसुलर प्लेटू वाला एरिया है। नेक्स्ट है the plateau consist of two broad division. जो हमारा प्लेटू का पार्ट है वो दो पार्टों में भ-, बटा हुआ है, the central highlands and the Deccan plateau. ये हम मैप में भी देखेंगे, अभी पहले हम थ्योरी देख लेते हैं थोड़ा सा। The part of peninsular plateau lying to the north of the Narmada river covering a major area of Malwa plateau. Narmada river के नॉर्थ पार्ट में सिचुएटेड है पेनिनसुलर प्लेटू और मालवा प्लेटू के पार्ट को भी कवर करता है। ये सब चीज़ें मिलके जो लैंड बन, एरिया बनता है उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रल हाईलैंड। दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, central highland and Deccan plateau. तो सेंट्रल हाईलैंड के बारे में हम पढ़ रहे हैं। कौन कौन सा part, north part of Narmada river जो कि मालवा प्लेटू का एरिया है <clears throat> वो। अच्छा, इसकी एक साइड की बाउंड्री कौन सा बनाता है, विंध्याचल रेंज। विंध्याचल एक पहाड़ी, अ, का एरिया है, रेंज है, मतलब चोटियों की श्रृंखला है। और सतपुड़ा रेंज, सेकंड कौन सा है, Satpura range in south, south में बनाती है। And Aravallis hill north east का पार्ट बनता है। नॉर्थ ईस्ट में कौन सी हिल्स है, पहाड़ियाँ हैं, वो अरावली के नाम से हैं। ये राजस्थान के एरिया में पड़ती है, नॉर्थ वेस्ट में, सॉरी। तो जो है ये these are wider in west. West part में तो बहुत ज़्यादा चौड़ी है, बट ईस्ट वाले पार्ट में ये जो सेंट्रल हाईलैंड है उसकी चौड़ाई कम हो जाती है। उसके बाद डेक्कन प्लेटू की बात करें, डेक्कन प्लेटू जो है वो ट्रायंगुलर शेप में है, सी हियर, और south of the river Narmada, Narmada river के साउथ में है। जो सेंट्रल हाईलैंड था वो कौन से पार्ट में था, नर्मदा रिवर के नॉर्थ में था, और ये किस में है, साउथ पार्ट में है। Plateau is higher in the west and slope gently eastward, मतलब जो वेस्ट पार्ट है वहाँ पे तो उसकी ऊंचाई ज़्यादा है, ये जो डेक्कन प्लेटू है, बट जो स्लोप्स डाउनवर्ड हो, हो रहा है कौन से साइड में, ईस्टवर्ड साइड में, मतलब ईस्ट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट देखिए यहाँ पे, the Western Ghats and Eastern Ghats जो हैं वो इसी प्लेटू को कवर करते हैं। See here, western and eastern edge of Deccan plateau, मतलब ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट जो है वो एक तरीके से डेक्कन प्लेटू के ईस्टर्न और वेस्टर्न किनारों को बनाता है। Western Ghats lie parallel to western coast. Western घास घाट जो है वो वेस्टर्न कोस्ट के बिल्कुल पैरेलल पैरेलल चलता है। अब ये कैसे है, ये मैप में आपको थोड़ा समझ में आएगा। Western Ghat are higher than Eastern Ghats. Western Ghats जो है वो ईस्टर्न घाट से ऊंचे हैं, ऊंचाई उनकी ज़्यादा है। The average elevation is 900 to 1600 metre as against 600 metre of Eastern Ghat. See here, ये जो सिक्स ईस्टर्न घाट है वो मैक्सिमम कितना है, 600 मीटर तक है, जबकि वेस्टर्न घाट जो है वो 900 से 1600 मीटर तक जाता है। आगे है Eastern Ghat stretch from the Mahanadi valley to the Nilgiri in southern. कहाँ से कहाँ तक जाता है, ईस्टर्न घाट जो है महानदी वैली से लेके साउथ में नीलगिरी इसकी पहाड़ियों तक जाता है। उसके बाद एक सबसे अलग फीचर है पेनिनसुलर प्लेटू का, जो भी प्लेटू वाला पूरा एरिया है वो क्या है, ब्लैक सॉइल को कवर करता है। ब्लैक सॉइल को कवर करने की वजह से इसको क्या बोला जाता है, डेक्कन ट्रैप बोला जाता है। अब हम थोड़ा मैप को देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो हमारा जो सी हियर ये जो है अरावली रेंज है, अभी हमने पढ़ा ना अरावली रेंज, वन सेकेंड, ये जो पार्ट है ये अरावली रेंज का है। और जो हमारा नेक्स्ट जो हमने मालवा प्लेटू पढ़ा था वो है ये, मालवा प्लेटू वाला पार्ट ये है। सी here in map देखिए पहले हम सेंट्रल हाईलैंड के बारे में देखेंगे, वो कहाँ से कहाँ तक था। वो कहा गया था कि नॉर्थ जो वेस्ट पार्ट है वहाँ पे अरावली हिल्स है, ये रहा अरावली हिल्स। फिर ये मालवा प्लेटू को आ, करता है और उसके बाद ये महानदी वाले पार्ट को आ, कवर करता है। सॉरी महानदी नहीं, नर्मदा नदी के नॉर्थ पार्ट को कवर करता है। तो ये जो पूरा ब्लू कलर से जो मार्क्ड है ये पूरा क्या होता है हमारा सेंट्रल हाईलैंड, सेंट्रल हाईलैंड। उसके बाद ये हमारी महानदी है, सी here, ये हमारी महानदी है। महानदी के जो साउथ का पार्ट है, साउथ मतलब नीचे वाला पार्ट जो है उसको डेक्कन प्लेटू कवर करता है। ये रहा, ये पूरा पार्ट डेक्कन प्लेटू कवर करता है। ओके, तो डेक्कन प्लेटू का बोला गया था कि एक साइड थोड़ा ऊंचा है, वेस्टर्न पार्ट जो है वो थोड़ा हाईलैंड है, वो ये वाला पार्ट है जो ऊंचा है, और जो डेक्कन प्लेटू है वो western Ghats and eastern Ghat, ये जो कलर का आप देख रहे हैं ये सारा वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट, इन दोनों के बीच में ये डेक्कन प्लेटू आता है और ये बीच का एरिया पूरा कवर करता है। तो आप एक तरीके से देखेंगे कि ये यहाँ से यहाँ तक ऐसे, और ये कौन सी शेप को कवर कर रहा है, एक तरीके से ट्रायंगुलर शेप को कवर कर रहा है, जो कि हमने अभी थ्योरी में पढ़ा भी था। सी नेक्स्ट हम अपना अगला पार्ट देखते हैं, अब क्या है हमारे पास। नेक्स्ट पार्ट हमारा आता है द Indian Desert. तो Indian Desert क्या है? ये बेसिकली है Indian desert lies towards the western margin of Aravalli hills. Western part Aravalli hills के वेस्टर्न, अरावली हिल्स ये है, इसका वेस्टर्न पार्ट ये, ये जो पूरा पार्ट है ये सारा क्या है हमारा डेजर्ट वाला पार्ट है। कुछ पार्ट राजस्थान में जा रहा है और कुछ पार्ट कहाँ जा रहा है गुजरात में, और कुछ पार्ट कहाँ गया हुआ है पाकिस्तान में लाई करता है। ठीक है, ये है क्या बेसिकली सैंडी प्लेन्स है, मतलब रेगिस्तान का एरिया है पूरा, सैंड डून से कवर्ड है पूरा। यहाँ पे रेनफॉल जो एवरेज रेनफॉल है वो 150 mm पर ईयर से भी कम होती है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लो वेजिटेशन कवर है। यहाँ पे सिर्फ एक ही फेमस रिवर है जो कि इतने बड़े एरिया को पानी से की कमी को ख़त्म करती है। वो रिवर का नाम क्या है? Luni, L U N I, Luni river. Okay, next हमारा पार्ट आता है द कोस्टल प्लेन्स। ओके, See here, coastal plain. The peninsula is flanked by the stretch of narrow coastal strip. Basically coastal plain होता क्या है, जो हमारा कोस्टल एरिया है, मतलब जो समुद्र का किनारा हमारा लगता है, जो बाउंड्री लगती है, तो वहाँ पे जो मैदान आते हैं समुद्र के साथ में, जो किनारे में मैदानी एरिया है, उसको क्या बोला जाता है, कोस्टल प्लेन। तो हमारा आधा इंडिया कोस्टल प्लेन का पार्ट बनता है। जो इंडिया की बाउंड्री आती है वो आधी बाउंड्री क्या है, कोस्टल प्लेन क्रिएट करती है। तो कौन कौन से आ, सी आ, लगते हैं कोस्टल प्लेन से? See here, Arabian Sea on the west, west part में अरेबियन सी है और बे ऑफ बंगाल है ऑन द ईस्ट पार्ट, ठीक है। तो जो वेस्टर्न कोस्ट है sandwich between the Western Ghat and the Arabian Sea. Western coast जो है वो किसके किसके बीच में है, वेस्टर्न घाट और अरेबियन सी के बीच में जो छोटी सी पट्टी पड़ती है किनारे की, उसको बोलते हैं वेस्टर्न कोस्ट। तो ये तीन सेक्शंस में डिवाइडेड है। वेस्टर्न कोस्ट जो है हमारा थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। See here three section. The northern part of the coast is called Konkan, Mumbai और गोवा वाला जो पार्ट है। Central stretch is called Kannada plain और southern stretch is referred as Malabar coast. Okay, उसके बाद the plain belong to the Bay of Bengal are wide and level. जो बे ऑफ बंगाल के साथ जो कोस्टल एरिया लगता है उसकी चौड़ाई ज़्यादा है। The northern part is referred to the northern Circar, northern Circar बोला जाता है। उसके बाद है the southern part is all known as Coromandel coast. जो साउथर्न पार्ट है उसको क्या बोलते हैं, कोरोमंडल कोस्ट। और जो बड़ी बहुत सारी नदियाँ हैं, large river such as Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri, वो डेल्टा फॉर्म करती है, इन्हीं कोस्टल प्लेन्स के पास में डेल्टा फॉर्म करती है। और चिलिका लेक जो कि बहुत ही फेमस लेक है, वो ईस्टर्न कोस्ट में सिचुएटेड है। तो यहाँ पे मैप में हम देख लेते हैं थोड़ा सा। मैप में देखिए ये जो पार्ट है, जो एरिया समुद्र के किनारे किनारे, ये जो डार्क वाला एरिया, जो हाईलाइटेड एरिया है, ये सारा क्या है, ये सारा कोस्टल प्लेन वाला एरिया है, कोस्ट लाइन है इंडिया की। और हम यहाँ पे एक और चीज़ देखेंगे कि जो हमें बताया गया था कि कौन सा पार्ट कहाँ क्या है और क्या क्रिएट कर रहा है उस चीज़ को। सी है जो कोस्टल प्लेन्स वाला एरिया है, तो यहाँ पे ये जो पार्ट है ये कोंकण है, महाराष्ट्र और गोवा, मुंबई गोवा वाला जो पार्ट आता है वो कोंकण है। जो ये वाला पार्ट आता है ये मालाबार कोस्ट है। और जो ये बीच में थोड़ा सा पार्ट आता है उसको क्या बोलते हैं, कन्नड़ प्लेन्स, जो हमने पढ़ा था कन्नड़ प्लेन्स। ओके, अब ये वाला पार्ट है कोरोमंडल कोस्ट, ये जो यहाँ से यहाँ तक जाता है ये कोरोमंडल कोस्ट कहलाता है, मतलब ये किनारे का नाम है बेटा, ये यहाँ से यहाँ तक किनारा, और उसके बाद ये नॉर्दर्न सिरकार, ठीक है। तो इसके बारे में हमने पढ़ा है अभी। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है द आइलैंड्स। अब आइलैंड्स के बारे में, India के दो बेसिकली आइलैंड्स हैं। The island consist of Lakshadweep group and the Andaman and Nicobar group. एक ग्रुप को क्या कहते हैं लक्षद्वीप, और एक को कहते हैं अंडमान और Nicobar. Lakshadweep group laying close to the Malabar coast of Kerala. This group of island is composed of small corals island. In 1973 these were named as Lakshadweep. 1973 में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। ये बेसिकली है कहाँ? मालाबार कोस्ट के आसपास, जो केरला में सिचुएटेड है। केरला का जो कोस्टल एरिया है उसको क्या बोलते हैं? मालाबार कोस्ट, और उसी के आसपास में है ये। अच्छा, इसका प्रॉपर एरिया कितना है? 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है लक्षद्वीप का टोटल। छोटे छोटे आइलैंड्स के ग्रुप को मिला के लक्षद्वीप बना हुआ है। ऐसे ही अंडमान निकोबार भी छोटे छोटे आइलैंड्स के ग्रुप को बना के बना हुआ है। अच्छा, लक्षद्वीप की क्या है, जो हेडक्वार्टर है वो है कवारती। नेक्स्ट यहाँ पे जो अंडमान निकोबार है वो बे ऑफ बंगाल में सिचुएटेड है और ये लक्षद्वीप से बड़ा है साइज में। ये नॉर्थ से साउथ की तरफ, मतलब ये एक तरीके से इस लंबाई है इसके नॉर्थ से साउथ की तरफ। दे आर बिगर, इसमें जो जो आइलैंड्स है वो साइज में बड़े भी हैं और ज्वाइंटली हैं, बहुत सारे हैं। इंटायर ग्रुप, जो पूरा ग्रुप है वो दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है। अंडमान को जो नॉर्थ वाला पार्ट है उसको अंडमान बोलते हैं और जो साउथ वाला पार्ट है उसको निकोबार बोलते हैं। दोनों को ज्वाइंटली मिला के अंडमान एंड निकोबार आइलैंड बोला जाता है। सी इन द मैप, ये वाला जो हमारा पार्ट है, सी हियर, ये लक्षद्वीप है। ये किस में है? देखिए यहाँ पे मालाबार कोस्ट के पास में है और ये अरेबियन सी में है, ठीक है। और जो ये है, ये वाला जो है ये अंडमान एंड निकोबार है। सी यहाँ पे ये लंबाई लंबा है काफ़ी, नॉर्थ से साउथ की तरफ, नॉर्थ से साउथ की तरफ जाता है। नॉर्थ वाले पार्ट को अंडमान बोला जाता है और साउथ वाले पार्ट को निकोबार बोला जाता है। और ये कहाँ पे है, कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में सिचुएटेड है। आई होप ये आपको लेक्चर समझ में आया हो, आपको पसंद आया हो, और अगर पसंद आता है तो please subscribe this channel. Thanks for watching. Please subscribe this channel and share more and more. Thank you. Have a nice day.